So hello everyone, welcome back to another new video. आज के इस video पे हम लोग Omega Network के तीन लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। Omega Network में फाइनली kyc जो है स्टार्ट हो चुका है, तो इसके बारे में क्या है लेटेस्ट अपडेट ये आप लोग जानने वाले हो। साथ ही साथ omega वॉलेट और टेस्टनेट के बारे में भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आप लोग इस video पे जानने वाले हो। सो ये video काफी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आप लोग Omega Network पे माइन करते हो तो video को बिना स्किप करें अंत तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट video को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट, तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं kyc के अपडेट के बारे में। आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हो Omega Network की तरफ से जो ऑफिशियल ट्वीट आ चुका है kyc को लेकर के। तो फाइनली जो है Omega Network पे kyc start हो चुका है। यूजर्स के हाई वॉल्यूम के वजह से kyc जो है वो बैचेस के अकॉर्डिंग परफॉर्म किए जाएंगे। तो kyc करने के लिए या फिर ये चेक करने के लिए आप kyc के लिए एलिजिबल हो या नहीं, तो इसके लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पे जाना है और आपके Omega Network के एप्लीकेशन को आपको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद ही जो है आप जैसे ओपन करोगे आपके Omega Network के एप्लीकेशन को, तो आपको जो है थ्री लाइन पे क्लिक करने पर यूजर्स वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो यूज़र वेरिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद अगर सी you soon का मैसेज आपको शो होता है, that means कि आप अभी के लिए एलिजिबल नहीं हो, लेकिन बहुत जल्द आपके लिए kyc स्लॉट मिल जाएगा। बहुत जल्द आप जो है kyc process कर सकते हो। और जितने भी लोग अभी के टाइम पे kyc के लिए एलिजिबल है, तो जैसे वो यूज़र वेरिफिकेशन के टैब पे क्लिक करेंगे तो उनके सामने जो है kyc process कुछ इस तरीके से सामने आ जाएगा। बेसिकली सिंपल सा प्रोसेस आपको मिलता है kyc का, तो वो प्रोसेस को आपको कंप्लीट करना है। बेसिक डिटेल्स वगैरह डालना है, एड्रेस वगैरह फिल करना है और फेस वेरिफिकेशन करना है, तो आपका kyc जो है अप्लाई हो जाएगा। आपने अगर Pi network पे या फिर दूसरे कहीं पे जो है kyc किया है तो kyc का प्रोसेस जो है बिल्कुल सिमिलर है, तो आप इजीली कर पाओगे। ऑल्सो Omega Network पे किस तरीके से kyc किए जाते हैं इसके लिए मैं एक प्रॉपर video भी लेके आऊँगा बहुत जल्द। तो डिस्क्रिप्शन पे सबसे ऊपर हमारा telegram channel का लिंक आपको मिल जाएगा, जरूर जाके ज्वाइन कर लीजिए। जब भी वो video मैं अपलोड करूंगा नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाएगा। मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा, अगर अच्छे तरीके से प्रोसेस नहीं पता है तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए video का, उसके बाद ही प्रोसेस अपना कंप्लीट करिए। नहीं तो थोड़ा सा भी गलती अगर आप करते हो तो आपका kyc जो है यहाँ पर भी पेंडिंग हो जाएगा, जैसे लोगों का kyc जो है Pi network में पेंडिंग हो रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा न्यूज़ है Omega Network माइनर्स के लिए। ओके गाइस, तो अभी बात करते हैं सेकंड अपडेट के बारे में, जो कि है वॉलेट को लेकर के। जैसे कि आप लोग को पता है Omega Network में वॉलेट क्रिएट करने का प्रोसेस भी लाइव हो चुका है, तो आप अभी तक अगर क्रिएट नहीं किया तो वॉलेट क्रिएट कर सकते हो। यूट्यूब पे आपको बहुत सारा video भी मिल जाएगा। ऑल्सो मैं भी इसके लिए अलग एक video बना दूंगा, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। देखो वॉलेट क्रिएट करना मैंडेटरी है, क्योंकि जो आप omega token माइन कर रहे हो उसको आप डायरेक्टली सेल या विड्रॉ नहीं कर पाओगे जब इसका ओपन मेननेट लॉन्च होगा, ठीक है। तो उसको सेल या विड्रॉ करने के लिए या फिर किसी और के एड्रेस में सेंड करने के लिए पहले आपको जो है अपने omega token को जो है वॉलेट पे ट्रांसफर करना पड़ेगा। उसके लिए वॉलेट क्रिएट करना है, वो वॉलेट को कंफर्म करना होता है। तभी kyc करने के बाद जो है आपका माइन किया हुआ om token आपके वॉलेट पे ट्रांसफर किए जाएंगे। ओके, तो ये था वॉलेट को लेकर के अपडेट। अभी बात करते हैं लास्ट इंपॉर्टेंट अपडेट के बारे में। तो फाइनली जो है Omega Network का टेस्टनेट इकोसिस्टम भी लाइव हो चुका है। आप जो है बेसिकली टेस्टनेट पे पार्टिसिपेट भी कर सकते हो, और अगर आप टेस्टनेट पे पार्टिसिपेट करते हो तो रिवार्ड के तौर पे आपको जो है कुछ टोकन भी दिए जाएंगे। Omega Network में टेस्टनेट पे पार्टिसिपेट करने का प्रोसेस थोड़ा सा डिफिकल्ट है। अगर आप बिगिनर हो, अगर आपको उतना ज़्यादा नहीं पता है मेटामास्क के बारे में, लिक्विडिटी के बारे में, तो ये थोड़ा सा आपके लिए दिक्कत होगा। लेकिन मैं इसके लिए एक प्रॉपर video बहुत जल्द अपलोड कर दूंगा। वो video देख करके आप इजीली जो है टेस्टनेट पे पार्टिसिपेट कर सकते हो। तब तक आप यूट्यूब पे जाके दूसरे video पे सर्च कर सकते हो कि किस तरीके से टेस्टनेट पे जो है पार्टिसिपेट किया जाता है, तो आपका नॉलेज इंक्रीज होगा। Omega network पे माइनिंग तो आप बिल्कुल ईजिली कर सकते हो, सिर्फ एक क्लिक करना होता है चौबीस घंटे पे। लेकिन मेननेट माइग्रेशन के लिए जो यहाँ पे कुछ प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है, जैसे आपको यहाँ पे वॉलेट क्रिएट करना पड़ेगा, then mainnet migration के लिए आपको kyc करना पड़ेगा, तभी वो टोकन को आप जो है यूज़ कर पाओगे या फिर सेल या विड्रॉ कर पाओगे। तो गाइज माइन भी करते रहिए और अपना नॉलेज को भी इंक्रीज करते रहिए क्रिप्टो के फील्ड में। एंड अगर आपने अभी तक माइन करना स्टार्ट नहीं किया Omega network पे तो जल्द से जल्द कर दीजिए, ठीक है। किस तरीके से अकाउंट क्रिएट करना है, किस तरीके से फ्री में माइन करना है, इसका video ऑलरेडी मैं बना रखा हूँ, डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा, जरूर चेक कर लीजिए और माइन करना स्टार्ट कर दीजिए। तो I hope ये video आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव video के साथ।